क्या आपको पता है कि विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग शब्द क्या होता है? अगर नहीं पता है तो यह वीडियो आपके लिए काफी अधिक उपयोगी साबित हो सकता है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम विद्वान शब्द के स्त्रीलिंग शब्द के बारे में आपको अच्छी जानकारी देंगे, या फिर कह सकते हैं कि vidwan ka ling badlo के बारे में आपको जानकारी देंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। अधिक समय न लेते हुए हम वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सबसे पहले बता देते हैं कि लिंग किसे कहते हैं। दोस्तों जिस किसी शब्द के रूप से यह जान लिया जाए कि यह व्यक्ति या वस्तु स्त्री जाति का है या फिर पुरुष जाति का है तो उसे हम लिंग कहते हैं। और लिंग दो तरह के होते हैं, पहला होता है पुल्लिंग और दूसरा होता है स्त्रीलिंग। पुल्लिंग शब्द की परिभाषा कुछ इस तरह से है, वह शब्द जो पुरुष जाति का बोध कराता है वह पुल्लिंग होता है, और वहीं पर स्त्रीलिंग शब्द वह शब्द जो कि स्त्री जाति का बोध कराता है वह स्त्रीलिंग शब्द होता है। इसके अलावा दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग शब्द क्या होता है। आपकी जानकारी के लिए सबसे पहले बता देते हैं कि विद्वान शब्द एक पुल्लिंग शब्द होता है और इसका स्त्रीलिंग शब्द की अगर बात की जाए तो वह विदुषी होगा। यानी दोस्तों विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग शब्द विदुषी होगा या vidwan ka ling badlo शब्द विदुषी होगा। अब हम आपको बता देते हैं कि विद्वान वह व्यक्ति होता है जो कि विशेषतः विद्या, शिक्षा और ज्ञान में विशेषज्ञता रखता है और विभिन्न विषयों में गहरी जानकारी होती है। वहीं पर अगर महिला की बात होती है तो इसे विदुषी कहा जाता है। यानी दोस्तों विद्वान वह व्यक्ति होता है जो कि विशेषतः विद्या, शिक्षा और ज्ञान की विशेषता रखता है, तो अगर ऐसी कोई महिला है तो उसे विदुषी कहा जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अब हम आपको एक बार फिर से बता देते हैं कि विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग शब्द विदुषी होता है और आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं कि विद्वान शब्द एक पुल्लिंग शब्द होता है और स्त्रीलिंग शब्द की अगर बात की जाए तो वह विदुषी होगा। यानी दोस्तों विद्वान का स्त्रीलिंग शब्द विदुषी होगा। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।